नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं big boutique. आज की वीडियो में मैं बहुत ही खास और इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाला हूं। जितने लोग सिलाई कर रहे हैं, जो सीख रहे हैं या सीख चुके हैं या जो शॉप खोल चुके हैं, उन सभी लोगों के लिए है। सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो सिलाई सभी लोग कर लेते हैं ब्लाउज की, लेकिन ब्लाउज में जो तुरपाई करना होता है, ये वाली हाथ सिलाई करने के लिए, इसमें काफ़ी टाइम लगता है लोगों को। और जो बिगनर्स है, जो नए हैं, उन लोगों से इतनी सुंदर तरीके से बिगनर से तुरपाई होता भी नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको कोई भी नॉर्मल सिलाई मशीन से, कोई भी नॉर्मल सिलाई मशीन से आप कैसे इस तरीके से एकदम फिनिशिंग और फास्ट तुरपाई कर सकते हैं, उसके बारे में आज मैं बताऊंगा और सिखाऊंगा और पूरी उसकी सेटिंग बताऊंगा, ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं हो, कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं हो तुरपाई करने में। ठीक है, कितना फिनिशिंग हुआ है, कितना अच्छा लग रहा है, इतना अच्छा लग रहा है कि पूछिए मत। मैं दूसरे धागा से इसलिए तुरपाई किया हूँ ताकि आपको समझ में आए कि तुरपाई किया हुआ है। आप सेम धागा से कीजिएगा तो ये दिखाई भी नहीं देगा, तुरपाई भी बहुत मस्त हो जाए। तो आप इसको नॉर्मल सिलाई मशीन से बिल्कुल आसानी से और बिल्कुल ईजी से कर सकते हैं। ठीक है, क्या सेटिंग होती है और कैसे मारना है सिलाई, वो सारे चीज़ों मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। वीडियो बिल्कुल छोटा है, आप पूरा वीडियो देखिए। हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आता है, यूजफुल होता है, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको इससे नॉलेज मिला है। तो चलिए वीडियो पे चलते हैं।
सबसे पहला काम आपको क्या करना है, सबसे पहला काम ये जो है इसका टाका फुल कर लेना है। देखिए जितना बड़ा टाका हो सके आपको फुल कर लेना है। दूसरा काम क्या करना है, आपको जो टेंशन की सिलाई जो है इसको लूज कर लेना है और जो डीबी की सिलाई होती है नीचे की उसको भी लूज कर लेना है। यानी दोनों को प्रॉपर एक मिलाकर लूज करना है ताकि जो टाका हो आपका वो ढीला हो। तीसरा काम जो करना है आपको, जो यहाँ पे सिलाई है उसको इस किनारे कर लेना है। ठीक है, छोटी मशीन होती है उसमें ऐसा पेचकस लगाकर और आप लोग इसको ऐसे कर लेते हैं, लेकिन जो बड़ी मशीन है उसमें यहाँ से जुक्की का है, उसमें यहाँ से होता है, यहाँ से यहाँ से स्क्रू खोलकर और फिर इसको क्या करना है कि आपको इस सुई को किनारे दाब की साइड सटा लेना है। ठीक है, तो ही जाकर आपका जो होगा सिलाई परफेक्ट होगा। तो चलिए हम ये सब सेटिंग कर लेते हैं, कैसे करेंगे वो देखिएगा, फिर मैं तुरपाई करके बताऊंगा। देखिए इसको जो है ना, इसको आपको ऐसा सटा लेना है इस साइड पे, इस साइड पे सिलाई थोड़ा सा सटा लेना है, यानी ज़्यादा नहीं सटाना है, थोड़ा सा इस साइड से सुई को सटा देना है। उसके बाद स्क्रू टाइट कर देंगे हम। आज मैं आप लोगों के लिए कुछ लो प्राइस की बेस्ट सिलाई मशीन सेलेक्ट करके लाया हूँ। अगर आप लोग सिलाई मशीन खरीदना चाहते हैं तो सबसे सस्ता सिलाई मशीन में ये तीन हज़ार रुपये के आसपास का है और ये जो है सिंगर का ये पाँच हज़ार रुपये की सिलाई मशीन है। और ये वाली जो है सबसे सस्ती मशीन पाँच सौ रुपये का है, जो अल्ट्रेशन बनाने के काम आएंगे आपको, छोटे-छोटे सिलाई मारने के लिए काम आएंगे। ऑनलाइन एक बुक कर सकते हैं और पाँच सौ रुपये में आपके घर पे पहुंच जाएगा। ये सबसे अच्छा और सबसे सस्ता है। दूसरा है जो हमारा उषा कंपनी का है, ये लगभग छः हज़ार रुपये के आसपास का है।
और उसके बाद भी जो है कंप्यूटराइज मशीन है, ये हमारा नौ हज़ार रुपये के आसपास की मशीन है जो आप आसानी से ख़रीद सकते हैं इसको और अपनी सिलाई को आगे बढ़ा सकते हैं और सीख। अगर आप इसमें से कोई भी मशीन ख़रीदना चाहते हैं तो ये सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है प्राइस के साथ में, तो आप वहां से जाकर लिंक पे क्लिक करके और वहां से परचेज कर सकते हैं और आसानी से आप घर बैठे अपने घर पे मंगवा सकते हैं। क्या करते हैं हम पहले इसको कच्चा मार लेते हैं, कच्चा सिलाई तुरपाई करने के लिए, ताकि अच्छे से तुरपाई करने में बने, इसके लिए कच्चा सिलाई लगाते हैं सभी लोग। तो इस पर भी हम कच्चा सिलाई पहले लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से आपको कच्चा सिलाई लगा लेना है पूरा अच्छे से, ठीक है। उसके बाद इसको जितना भी आपको चौड़ा तुरपाई चाहिए, ये चीज़ एकदम परफेक्ट समझिएगा, नहीं तो उल्टा हो जाएगा तो आपका होगा नहीं। तो आप मांगता है तो वीडियो पॉज करके आप देख लीजिएगा। इसको ऐसा जितना चाहिए उतना चौड़ा इसको ऐसा लेना है सिलाई, ठीक है। फिर से देखिएगा, ये ऐसा ही रहेगा और इसको ऐसा लेना है इस तरीके से, ठीक है। ये आस्तीन में भी कैसे करेंगे वो भी मैं बताऊंगा। ये नीचे के करने के लिए कमर पट्टा के लिए भी हो गया ये, और जो आस्तीन में बाजू में कैसे करते हैं उसके लिए भी बताऊंगा मैं कैसे करना है आपको उसमें। ये देखिए इस तरीके से लेना है, ठीक है। और उसके बाद इस पे एकदम किनारे में सिलाई चलाना है। देखिए इस पे सिलाई चलाना है एकदम किनारे में, एकदम किनारे पे। तो हम चलाएंगे सिलाई और पूरा मैं बताऊंगा। और स्लोली सिलाई चलाना है थोड़ा सा, क्योंकि टाका बड़ा रहता है हमारा, तो मशीन को कंट्रोल करके चलाना है आपको, ठीक है। क्योंकि बड़ा टाका में मशीन कंट्रोल नहीं होगा, अगर मोटर वाली होगी तो, अगर पैर से चला चलाते होंगे तो हो जाएगा। देखिए ऐसा ध्यान से देखिएगा कि कैसे मैं कर रहा हूँ सिलाई, ठीक है। देखिए इस तरीके से मैंने सिलाई लगाया है, जो दिख नहीं रहा होगा। उसके बाद क्या करना है, सीधा आपको इस भाग को ऐसा कर लेना है। देखिएगा आप समझिएगा इस चीज़ को अच्छे से, ठीक है। ऐसा करना है और इसको बाद ऐसा खींच देना है। देखिए पहली बार आप अगर सिलाई लगाएंगे ना तो आपको जमेगा नहीं, तो डायरेक्ट आपको पीस पे सिलाई नहीं लगाना है, ठीक है। पहले आपको एक दो कपड़े पे जो टुकड़ा है उस पर ट्राई कर लेना है, ताकि आपको अच्छे से समझ में पहले आ जाए, फिर उसके बाद आपको सिलाई लगाना है। देखिए इस तरीके से आपको ऐसा भी खींचेंगे तो भी होगा, ऐसा खींचना है आपको। देखिए ये देखिए कितने अच्छे से सिलाई हमारा हो गया, जो है हाथ सिलाई, जिसको हम तुरपाई बोलते हैं। इतने बेहतरीन तरीके से आप हाथ से भी नहीं कर सकते जितना बेहतरीन silai machine से हो गया है। तो आप इसको नॉर्मल silai machine से बिल्कुल आसानी से और बिल्कुल इजी से कर सकते हैं, ठीक है, जितना चाहे उतना। अब क्या करना है कि आस्तीन की सिलाई लगाने के लिए, आस्तीन में अगर तुरपाई करना है आपको तो ये सिलाई पहले ही मोड़ कर लगा लेना है, ठीक है। ये देखिए ये हमारा आस्तीन हुआ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये सिलाई जो है हम पहले लगा लेंगे, उसके बाद हम स्लीव जो है बाजू में ज्वाइंट करके आर्म होल में और फिर ऊपर से सिलाई लगाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा आस्तीन का भी सिलाई परफेक्ट हो जाएगा और कमर पट्टा का भी जो है हाथ सिलाई हो जाएगा। हमें आशा है कि आप भी इस तरीके से तुरपाई कर पाएंगे बहुत अच्छे ढंग से और बहुत फिनिशिंग। जो सीख रहे हैं वो भी, जो सीख चुके हैं वो भी, और जो सीखने वाले हैं और जो सिलाई कर रहे हैं, सभी लोग के लिए वीडियो है। तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर देना और अगर ज़्यादा पसंद आया तो शेयर करना, कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि आगे किस पे आपको वीडियो चाहिए। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।